नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। छपरा हिंसा मामले में प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई की है। छपरा गोलीकांड मामले में Rabri Devi के जो अंगरक्षक सिपाही हैं, बॉडीगार्ड हैं, उनके नाम है जितेंद्र सिंह, उन पर गाज गिरी है और उन्हें सस्पेंड कर दिया गया है। बड़ी खबर सामने आ रही है राजधानी पटना से, जहां जितेंद्र सिंह को Rabri Devi जी के साथ अंगरक्षक के रूप में प्रतिनियुक्त हुए थे। उनको अनाधिकृत रूप से Saran लोकसभा क्षेत्र की प्रत्याशी श्रीमती रोहिणी आचार्य के साथ जाने के लिए SP Saran से प्राप्त रिपोर्ट के आधार पर तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। जी हां, इस पूरे मामले पर Saran के SP ने एक एसआईटी का गठन किया था, जो आज जांच करने पहुंची थी राबड़ी आवास, चेहरे का मिलान करने बॉडीगार्डों के, तो उसमें अब कार्रवाई हुई है। Saran SP के रिपोर्ट के मुताबिक, रिपोर्ट के आधार पर यह कार्रवाई की गई है और जितेंद्र सिंह नाम के जो बॉडीगार्ड हैं, सिपाही हैं पटना जिला बल के, उन्हें सस्पेंड कर दिया गया है, उन्हें तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण में बिहार की पांच लोकसभा सीटों के लिए वोट डाले गए थे। इस दौरान मंगलवार को Saran के भिखारी ठाकुर चौक पर दो गुटों के बीच हुई फायरिंग में एक युवक की मौत और दो लोग घायल हो गए। मृतक की पहचान चंदन कुमार के रूप में हुई है, जबकि घायल की पहचान मनोज राय और गुड्डू राय के रूप में हुई है। गोलीबारी को लेकर बिहार की सियासत गर्मा गई। बीजेपी और आरजेडी के नेता एक दूसरे पर जमकर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। इस बीच Saran से आरजेडी की उम्मीदवार रोहिणी आचार्य भी चर्चा में आ गई हैं। इधर पुलिस भी एक्शन में दिख रही है। अभी तक पुलिस इस मामले में चार प्राथमिकी दर्ज की है। वहीं मृतक चंदन कुमार के पिता नागेंद्र राय के आवेदन पर पुलिस ने बारह लोगों के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज की है। वहीं रोहिणी आचार्य की पार्टी आरजेडी के स्टार प्रचारक भोला यादव पर भी एफआईआर हुई है। सात एफआईआर की बात कही जा रही है। इस मामले में थाना प्रभारी पर भी गाज गिरी है। थाना प्रभारी को लाइन हाजिर कर दिया गया है। इस मामले में दो लोगों को हिरासत में लिया गया है। पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए दो संभावित आरोपियों रमाकांत सिंह और रविकांत सिंह को हिरासत में ले लिया। इनकी तलाशी के क्रम में हथियार और गोली बरामद की गई है। घटना में प्रयुक्त एक राइफल, एक रिवॉल्वर और छप्पन जिंदा कारतूस बरामद किया गया है। वहीं एफएसएल की टीम ने भी घटनास्थल की जांच की है। अन्य अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी अभी जारी है। पुलिस के अनुसार Saran लोकसभा क्षेत्र में मतदान के दिन सोमवार को मतदान केंद्र संख्या तीन सौ अठारह, तीन सौ उन्नीस के पास बीजेपी एवं आरजेडी कार्यकर्ताओं के बीच कहासुनी, गाली गलौज और पत्थरबाजी हुई थी। उसी का नतीजा मंगलवार की घटना है। वहीं इस गोलीकांड के बाद एहतियातन बरतते हुए एहतियात बरतते हुए प्रशासन ने जहां दो दिनों के लिए इंटरनेट सेवा बंद कर दी थी, वहीं उसे अब बढ़ा दिया गया है। पच्चीस मई तक अब इंटरनेट सेवा बंद रहेगी Saran में। वहीं चप्पे चप्पे पर पुलिस बलों को तैनात कर दिया गया है।
घटना से संबंधित वीडियो फुटेज पुलिस को मिला है। पुलिस घटना में शामिल लोगों की पहचान में जुटी है। हत्याकांड में फरार अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने एक एसआईटी का गठन किया है। फरार अभियुक्तों की गिरफ्तारी या आत्मसमर्पण नहीं होने की स्थिति में पुलिस इनके संपत्ति की कुर्की जब्ती की प्रक्रिया में जुटी हुई है। तो Saran में हुए हिंसक वारदात की जांच के लिए जो Saran SP ने एसआईटी का गठन किया, वो आज पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi के आवास पर पहुंची। हालांकि टीम आवास के अंदर नहीं गई। जांच टीम ने सुरक्षा कर्मियों के चेहरे का मिलान घटनास्थल से प्राप्त वीडियो फुटेज के आधार पर किया। सुरक्षा इंचार्ज इंस्पेक्टर ने एसआईटी को घटनास्थल पर मौजूद सुरक्षाकर्मी और सेक्टर मजिस्ट्रेट के साथ रहे सुरक्षाकर्मी से यहां मौजूद सुरक्षाकर्मियों का चेहरा नहीं मिलने की जानकारी दी। वहीं टीम ने रोहिणी आचार्य के साथ रहे सुरक्षाकर्मियों की भी जानकारी ली है। करीब आधा घंटा तक रहने और आवश्यक जानकारी लेने के बाद एसआईटी की टीम छपरा लौट गई। बता दें कि छपरा में मतदान केंद्र पर हंगामे के आरोप में आरजेडी उम्मीदवार रोहिणी आचार्य और पूर्व एमएलसी भोला यादव समेत आठ लोगों पर आठ केस दर्ज किया गया है। तो जो रिपोर्ट आज गई, जब आज पहुंची थी टीम राबड़ी आवास पर और जब लौटी छपरा में, तो वो रिपोर्ट उन्होंने SP को सौंपी और SP ने उस रिपोर्ट को यहां पर दिया और उसके बाद कार्रवाई हुई है। जो Rabri Devi के बॉडीगार्ड हैं जितेंद्र सिंह, उन पर कार्रवाई हुई है, उन्हें निलंबित कर दिया गया है, तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है, सस्पेंड हो गए हैं वो। तो फिलहाल के लिए यही अपडेट है। तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे, बने रहे darsh news के साथ।